हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
बात हो रही है वज़न घटाने की, तो हम बादाम को कैसे भूल सकते हैं, क्योंकि जब हम वज़न घटाते हैं तो कई बार हम इतनी ज़्यादा डाइटिंग कर लेते हैं कि बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व हैं जो हमारी बॉडी को नहीं मिल पाते हैं। तो फिर उसके बाद कई बार आपको कमज़ोरी आ जाती है, आपकी स्किन बेजान हो जाती है, आपका जो हेयर है उसकी ग्रोथ रुक जाती है, हेयर फॉल होने लगता है और भी आपको जो है स्ट्रेंथ से रिलेटेड प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं। क्योंकि ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर होता है जो हमारा ये बादाम है, हर कोई जानता है। आज के टाइम में तो बड़ी ही साधारण सी ही चीज़ एक तरीके से ये बन गया है ये ड्राई फ्रूट। लेकिन इसके जो बेनिफिट हैं, जो वेट लॉस में किस तरीके से ये काम करता है, किस तरीके से आपको ये और भी बहुत सारी चीज़ों से बता, बता, बचाता है, तो किस तरीके से इसे खाना चाहिए। बहुत सारे लोग कई तरीके से खाते हैं। कभी तो ऐसे मन किया तो बस उठाया मुट्ठी भर बादाम, दिन में ऐसे ही हमने खा लिया। कई बार हमने किसी चीज़ में डाल के बना के खा लिया, हलवे में खा लिया, लेकिन ये सही तरीका नहीं होता है खाने का, आपको उससे इतना बेनिफिट नहीं मिलता है। सो चलिए आज बताएंगे हम आपको यहाँ पे बादाम के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। वो भी इतने सारे बादाम आपको खाने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर आप एक एडल्ट हैं तो आपको बस पाँच, फीमेल हैं तो पाँच बादाम खा सकती हैं, मेल हैं तो छः बादाम खा सकते हैं डेली। इसका सेवन करें नियमित रूप से, एक महीने में आपको बहुत ही कमाल के चेंजेस देखने को मिलेंगे। और हाँ, अगर आप प्रेग्नेंट हैं, यानी जो फीमेल प्रेग्नेंट होती हैं, उनके लिए मैं यहाँ पे एक छोटी सी टिप दे दूँ जल्दी से कि वो ड्राई फ्रूट ज़रूर खाएं। एक मुट्ठी ड्राई फ्रूट, सारे ड्राई फ्रूट मिक्स करके रख लें और एक मुट्ठी भर करके डेली खाएं। बहुत सारा फाइबर होता है, जो डाइजेशन की प्रॉब्लम होती है उससे आपको प्रेगनेंसी के दौरान छुटकारा मिलेगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम आगे की तरफ। सो, सबसे पहले तो हमारा जो ये बादाम है ये पाचन को यानी हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को सही करता है। पाचन क्रिया को तंदुरुस्त बनाए रखने के लिए इसका जो सेवन है वो खाली पेट करना चाहिए। जब आप सुबह फ्रेश हो लेते हैं, ब्रश वगैरह कर लेते हैं, तब खाना चाहिए, क्योंकि खाली पेट इसका सेवन सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें होता है ढेर सारा फाइबर जो हमारे डाइजेशन को अच्छा करता है, डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है। तो जिन लोगों को डायबिटीज़ है वो भी बादाम खा सकते हैं सुबह खाली पेट। डायबिटीज़ पेशेंट्स के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। फाइबर होता है, लो कार्बोहाइड्रेट होता है और अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं इसमें, जो कि शुगर लेवल को कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं। और इससे भी बड़ी बात, जैसे कि मैंने आपको बताया था अभी कि आपको एनर्जी नहीं फील होती है, तो इसे अगर आप सुबह खाली पेट खाना शुरू कर देंगे तो आपको दिन भर एनर्जी मिलेगी। और सुबह खाली पेट जो है बादाम का सेवन जो है एनर्जी का बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है, इसलिए आप इसे खाली पेट ज़रूर लें। लास्ट में ये भी सुन के जाइएगा, आप जो है वीडियो में बने रहिएगा कि इसे लेना कैसे है।
सो, अगला जो है स्किन के लिए, खाली पेट जब आप बादाम का सेवन करने शुरू कर देते हैं तो वेट लॉस तो मैंने बताया ही कि वेट लॉस में किस तरीके से ये आपको बूस्ट करता है। और खाली पेट लेने से, खाने से आपकी जो स्किन है बहुत ही अच्छी रहती है, क्योंकि बादाम में होता है विटामिन ई और आप सब जानते हैं कि आप जो है विटामिन ई वाली कितनी सारी क्रीम, सीरम, क्या-क्या चीज़ें, ऑयल्स क्या-क्या मिलते हैं और विटामिन ई के कैप्सूल्स, उन्हें भी आप अपने चेहरे पे, अपने बालों पे यूज़ करते हैं। तो अब क्या पता कि उसमें कितना विटामिन ई होता है, तो उससे अच्छा है कि क्यों ना हम अपना ये एकदम जो प्योर वाला है वही ओरिजिनल फॉर्म वाला विटामिन ई लें। तो इसमें विटामिन ई होता है, इसलिए इसके सेवन से आपके स्किन से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम ऐसे ही दूर हो जाती हैं। आपकी मेमोरी को ये बहुत ही बूस्ट करता है, मजबूत करता है, क्योंकि एज बढ़ने के साथ साथ जो किसी भी इंसान की हो मेमोरी भी वीक होने लगती है। लेकिन अगर आप इस तरीके से बादाम का सेवन करेंगे तो आपकी जो मेमोरी है वो भी बहुत ही अच्छी हो जाएगी। हार्ट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि बादाम में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं जो हार्ट को हेल्दी रखने और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्प करते हैं। सो बादाम को कभी भी इसी तरीके से कच्चा ना खाएं। बादाम को रात को पानी में भिगो दें, सुबह इसका छिलका हटा दें और इसके बाद आप इसे खा सकते हैं आराम से। सो सर्दियाँ हो या गर्मियाँ हो, आप जो है बारह महीने जिस तरीके से मैंने बताया पाँच छः बादाम आराम से भिगो करके छिलका उतार के खा सकते हैं। दोस्तों बादाम से रिलेटेड ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे और वीडियोस के लिए आगे और कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं, आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।